sakshamta pariksha पास नियोजित शिक्षकों का विद्यालय आवंटन अगले माह और मिल सकता है गृह प्रखंड भी। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। दोस्तों, बिहार के वो तमाम एक लाख सतासी हज़ार नियोजित शिक्षक जो सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण होकर नए विद्यालय में जाने हेतु बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, साथ ही साथ विशिष्ट शिक्षक बनते हुए राजकर्मी का दर्जा पाने का विशेष रूप से इंतजार कर रहे हैं, उन सभी शिक्षकों के लिए एक बड़ी खबर ये छन के आई है कि तमाम शिक्षकों के लिए विद्यालय आवंटन अगले माह यानी जुलाई 2024 में होंगे। तब तक शिक्षकों को बेसब्री से इंतज़ार करना होगा। आखिर क्या वजह है कि तमाम शिक्षकों के विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया अगले माह होगी? इससे पहले कि इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल susatyavachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया अभी सब्सक्राइब कर लेंगे। दोस्तों, तमाम सक्षमता पास नियोजित शिक्षकों का विद्यालय आवंटन जुलाई 2024 में होगा। इसके पीछे का मुख्य कारण ये है कि अभी तक नई नीति के तहत यानी किस प्रकार काउंसलिंग की प्रक्रिया को संपन्न किया जाए, किस प्रकार शिक्षकों के विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया को पारदर्शी तरीके से संपन्न कराया जाए, किस प्रकार तमाम शिक्षकों के हित को देखते हुए उनको विद्यालय आवंटित किया जाए, इसकी रूपरेखा अभी तक तैयार नहीं हो पाई है। यानी ACS डॉक्टर s.Siddarth के आने के बाद इसकी रूपरेखा तैयार नहीं हो पाई है। के के पाठक तो इसकी रूपरेखा तैयार कर चुके थे, लेकिन उनके चले जाने के बाद फिर से नए सिरे से ACS डॉक्टर s.Siddarth को देखना जरूरी होगा। इसीलिए डॉक्टर s.Siddarth द्वारा इस पर बैठक करने की बात कही गई है और अगले एक से दो दिनों के अंदर इन तमाम नीतियों के निर्धारण हेतु एक बैठक आयोजित की जाएगी, जिस बैठक में मुख्य रूप से तमाम जिला शिक्षा पदाधिकारियों से राय मशविरा ली जाएगी। साथ ही साथ राज्य स्तरीय जो उच्चाधिकारी है उनसे भी सलाहें मांगी जाएगी कि आखिर कौन सी नीति अपनाई जाए जिससे तमाम नियोजित शिक्षकों को राहत मिल सके और वे सभी न पदस्थापित विद्यालय को अपना बोझ नहीं समझ सके। दोस्तों, इन्हीं बिंदुओं को लेकर बैठक आयोजित की जा रही है। अगले एक से दो दिनों में बैठक आयोजित की जाएगी और सबसे बड़ी बात यह है कि उस बैठक में कुछ नीतियों में बदलाव हेतु भी विचार विमर्श किया जाएगा। दोस्तों, कई ऐसे बिंदु हैं जिसमें बदलाव चाहते हैं डॉक्टर s.Siddarth. उनका कहना है कि ऐसी नीति का निर्धारण किया जाए जिससे तमाम नियोजित शिक्षक राहत महसूस करें। जो खबरें छन के आ रही है उसके अंतर्गत तमाम नियोजित शिक्षकों को होम प्रखंड यानी गृह प्रखंड भी दिए जाने की बात सोची जा रही है। वहीं दोस्तों, बैठक में कई बिंदुओं पर चर्चा होगी और बैठक में एक डिप्टी डायरेक्टर स्तर के पदाधिकारी को इसका नोडल पदाधिकारी बनाया जाएगा और इसके उपरांत कैसे तमाम नियोजित शिक्षकों की काउंसलिंग की प्रक्रिया साधारण तरीके से इजी वे में संपन्न हो जाए ताकि शिक्षकों को ज़्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े, इस पर भी विचार करने की बात कही जा रही है। सबसे अहम खबर ये आई है कि अभी तक जो खबरें चल रही है कि तमाम नियोजित शिक्षकों के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया राज्य स्तरीय यानी पटना में आयोजित की जाएगी, लेकिन डॉक्टर एस सिद्धार्थ इसमें भी बदलाव सोच रहे हैं और तमाम शिक्षकों के लिए जिले में ही काउंसलिंग की प्रक्रिया संपन्न कराने की बात कहते हुए निर्णय ले सकते हैं। दोस्तों, वहीं एक सबसे बड़ी बात यह है कि विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया बिल्कुल पारदर्शी तरीके से संपन्न होनी चाहिए। इसके लिए डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से ही विद्यालय का आवंटन करने की बात कही है। वैसे तमाम शिक्षकों का रैंडमाइजेशन ही किया जाएगा, सॉफ्टवेयर के माध्यम से ही शिक्षकों का विद्यालय आवंटित किया जाएगा, लेकिन वह command and control centre Patna से किया जाएगा ताकि वहाँ किसी भी प्रकार की धांधली नहीं हो सके और ना ही कोई बिचौलिए द्वारा इसका पूरा लाभ लिया जा सके। ये बहुत बड़ी राहत की बात होगी दोस्तों कि हम भी खबर चलाए थे और बार-बार ये बातें सामने आ रही है कि कई गुरुओं द्वारा विद्यालय आवंटन के नाम पर लाखों रुपए की ठगी की जा रही है, यहाँ तक कि फर्जी कॉल किया जा रहा है और उनसे लाखों रुपए की मांग की जा रही है। ये तमाम बातें A C S doctor S Siddharth की कानों तक पहुंच गई है, जिसके मद्देनज़र उन्होंने कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से ही विद्यालय को आवंटित करने की प्रक्रिया निर्धारित की है। ये बहुत बड़ी राहत की बात होगी तमाम शिक्षक बंधुओं के लिए, क्योंकि उन सब के मन में ये भ्रम उत्पन्न हो चुकी है कि ऐसा ना हो कि सेटिंग के माध्यम से जो नहीं चाहते हैं उनको अपना होम डिस्ट्रिक्ट और होम प्रखंड प्राप्त हो जाए और जो शिक्षक पैसे खर्च नहीं करेंगे, जो शिक्षक भ्रष्टाचार के खिलाफ करेंगे, उन्हें अन्यत्र भेज दिया जाए। तो साथियों, हम आप सभी को आश्वस्त करना चाहते हैं कि A C S doctor S Siddharth के रहते भ्रष्टाचार पर निश्चित रूप से अंकुश लगेगा और कोई भी गुर्गे द्वारा सोचा जा रहा है कि विद्यालय आवंटन के नाम पर भ्रष्टाचार किया जाए, शिक्षकों को प्रताड़ित करते हुए उनका दोहन किया जाए, तो यह उनका भ्रम होगा। हम एक एक भ्रष्टाचार से संबंधित खबर चलाएंगे अपने वीडियो के माध्यम से और जो भी भ्रष्टाचार करने की मन बना रखे हैं या फिर भ्रष्टाचार करते नजर आ रहे हैं, उनको सलाखों के पीछे भेजना हमारा मुख्य उद्देश्य होगा। वहीं दोस्तों, बैठक में ये भी निर्णय लिया जाएगा कि आखिर काउंसलिंग की प्रक्रिया कब से शुरू की जाए और उसके समापन के उपरांत तमाम शिक्षकों का विद्यालय का आवंटन किया जाए। तो निश्चित रूप से बैठक के बाद नियमावली में कुछ संशोधन किया जाएगा, इसमें भी कुछ वक्त लगेगा। उसके बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया समाप्त होगी, लगभग लगभग जून माह के अंत तक काउंसलिंग की प्रक्रिया समाप्त होगी। तो निश्चित रूप से जुलाई 2024।
में ही तमाम शिक्षकों के विद्यालय का आवंटन हो सकेगा। इसलिए मैंने कहा था कि अगले महीने ही तमाम शिक्षकों का विद्यालय का आवंटन संभव हो सकेगा। वहीं दोस्तों, हम अपने इस वीडियो के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि एसीएस महोदय जो हमेशा शिक्षकों के हित में सोचा करते हैं और छात्रों के हित में सोचा करते हैं, एक बार फिर से उन्होंने शिक्षकों के विद्यालय आवंटन के संबंध में सोचना शुरू किया है। तो इसके मद्देनज़र हम ये कहना चाहेंगे कि ACS doctor s.Siddarth द्वारा इन बातों पर गंभीरतापूर्वक विचार किया जाए कि Bihar के तमाम नियोजित शिक्षक जो लगभग 20 वर्षों से शिक्षा दे रहे हैं, कुछ शिक्षक 10 वर्षों से, तो कुछ शिक्षक 5 वर्षों से, तो कुछ शिक्षक 3 वर्षों से अपनी सेवा देते आ रहे हैं और तमाम नियोजित शिक्षक एक बहुत बड़ा अनुभव भी रखते हैं कि इन अनुभवों का ध्यान रखते हुए शिक्षकों को नई सेवा में परिणत नहीं करते हुए तमाम शिक्षकों को सेवा निरंतरता का लाभ दिया जाना चाहिए और सेवा निरंतरता के आधार पर ही तमाम शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण का भी लाभ दिया जाना चाहिए। हम कहना चाहेंगे कि नियमित कोटि के शिक्षकों के लिए ऐच्छिक स्थानांतरण का ही प्रावधान लागू है। ऐसे में नियोजित शिक्षक लगभग 20 वर्षों से कार्यरत है तो उनकी नई पोस्टिंग का सवाल ही नहीं उठता है। इसलिए एसीएस महोदय से आग्रह होगा कि इन बिंदुओं पर निश्चित रूप से ध्यान आकृष्ट करते हुए विचार किया जाए कि शिक्षक 20 वर्षों से सेवा देते आ रहे हैं, 15 वर्षों से, 10 वर्षों से, 5 वर्षों से नौकरी करते आ रहे हैं, निश्चित रूप से उनके अनुभवों का सम्मान किया जाना चाहिए और उनको सेवा निरंतरता का लाभ देते हुए उन्हें वित्तीय लाभ भी प्रदान किया जाना चाहिए। क्योंकि ऐसी प्रक्रिया अगर नहीं अपनाई जाती है तो Bihar के लाखों ऐसे शिक्षक हैं जो नए विद्यालय में योगदान नहीं करेंगे। दूर विद्यालय होते हुए तमाम शिक्षक पूर्व के विद्यालय में ही रहना पसंद करेंगे, वो राजकर्मी बनना नहीं चाहेंगे, वे विशिष्ट शिक्षक का बहिष्कार करेंगे। इसलिए एसीएस महोदय को चाहिए कि तमाम शिक्षकों को सेवा निरंतरता का लाभ देते हुए ऐच्छिक स्थानांतरण का लाभ अवश्य देना चाहिए, ताकि शिक्षकों के गरिमा का ख्याल हो सके और तमाम शिक्षकों को मान और सम्मान मिल सके। वहीं एक और बिंदु आते हैं कि अगर पूर्व की सेवा के आधार पर ही नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा प्रदान किया जाता है, विशिष्ट शिक्षक बनाया जाता है, तो निश्चित रूप से किसी भी प्रकार की अड़चने उनकी सेवा में नहीं आ पाएगी, चाहे वो बीएड योग्यताधारी 1 टू 5 के शिक्षक हो या फिर एनआईओएस डिग्रीधारी शिक्षक हो। तमाम शिक्षकों को अगर पूर्व की सेवा के आधार पर राजकर्मी का दर्जा देते हुए विशिष्ट शिक्षक बनाया जाता है तो निश्चित रूप से ऐसे शिक्षकों को बहुत बड़ा लाभ होगा और उनकी नौकरी भी बिल्कुल सुरक्षित रह पाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की हम खबर। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे, साथ ही साथ तमाम दोस्तों के पास इसे शेयर कर देंगे। और अब दीजिए अपने ही दोस्त एस के चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।